मन बात नहीं सुनता, हम सुनवाएंगे। परेशान करता है, हम समझाएंगे। विचार उलझते हैं, हम सुलझाएंगे। इस मन को फिर से शांत रहना सिखाएंगे। मन से फिर से आपकी दोस्ती करवाएंगे। Psycho Guru टीम है हर पल आपके साथ, करवाएगी फिर से मन से आपकी बात। महकेंगे फिर से जीवन में खुशियों के रंग, जब Psycho Guru टीम होगी आपके संग।
बहुत सारे ऐसे इंसान होते हैं जिनके पास सब कुछ है, शारीरिक रूप से मजबूत हैं और फाइनेंशियली मजबूत हैं, लेकिन फिर भी मानसिक रूप से और आध्यात्मिक रूप से कमज़ोर रह जाते हैं। विचार उनका पीछा करते रहते हैं, विचारों से वो हमेशा लड़ते रहते हैं या विचार उनके अंदर जमावड़ा बना लेते हैं, ट्रैफिक जाम किए रखते हैं। इससे उनको लगता है कि सब कुछ फीका फीका सा है, जीवन फीका फीका सा है, तमाम तरह के झगड़ों का उन्हें सामना करना पड़ता है। ये निशानी है मानसिक रूप से अस्वस्थ होने की और इसका हल मिलता है हमें मनोविज्ञान में और अध्यात्म में। अगर हम अपने विचारों की इस आदत से छुटकारा पाना चाहते हैं, वास्तव में मन में विचार आना स्वाभाविक है, लेकिन उन विचारों से आइडेंटिफिकेशन हो जाना, तादात्म्य हो जाना बहुत बुरी बात है। तो कैसे उनसे तादात्म्य तोड़ना है, कैसे विचारों से हमें दूर हटना है, कैसे विचारों को थर्ड एंगल से देखना है, कैसे माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस करनी है, कैसे साक्षी भाव दृष्टा भाव में हम रह सकते हैं, कैसे विचारों को डील करना है, यही शिक्षा हमें मिलती है माइंडफुलनेस टेक्निक और आध्यात्मिक मेडिटेशन और अन्य एक्सरसाइज में। तो Psycho Guru टीम में ऑनलाइन और ऑफलाइन सेवाएं दे रहे हैं spiritual Healing की डॉक्टर प्रवीण गर्ग जी। वो हमें बताते हैं कि कैसे हम अपनी इस विचारों की लत से छूट सकते हैं, कैसे हमें विचारों को देखना है, कैसे विचारों से बचना है, कैसे जो विचारों में हम दिन भर उलझे रहते हैं, पॉजिटिव को नेगेटिव करने में, नेगेटिव को पॉजिटिव करने में, सही को गलत करने में, गंदे उल्टे बुरे विचारों से परेशान हैं, OCD वाले भी विचारों से परेशान हैं, Depression वाले तो परेशान ही नेगेटिव विचारों से रहते हैं। और सबसे ज़्यादा खतरनाक सिचुएशन रहती है Rumination ocd वालों की, जिनके मन में इंट्रूसिव थॉट, अनवांटेड थॉट चलते ही रहते हैं और पीछा ही नहीं छोड़ते हैं। यही यही हालत होती है Pure o form OCD वालों की, जो विचारों से पीछा छुड़वा ही नहीं पाते हैं। तो विचारों से पीछा छुड़वाने का नाम ही तो spiritual Healing है कि हम खुद की पावर से ही अपने आप का इलाज कर सकते हैं। वही पावर हमें पहचानने की ज़रूरत है और इस सवाल का जवाब मिलता है अध्यात्म में। तो डॉक्टर प्रवीण गर्ग जी हर आध्यात्मिक सवाल का जवाब बड़े सरल और सभ्य तरीके से देते हैं। अगर आप इन विचारों की आदत से छूटने के लिए आध्यात्मिक या spiritual Healing का सहारा लेते हैं तो आपको फ़ायदा मिलना अवश्यंभावी है। सौ प्रतिशत फ़ायदा मिलता ही मिलता है, क्योंकि इसके पीछे वैज्ञानिक साक्ष्य तथ्य भी हैं। वो क्या तथ्य हैं, क्या साक्ष्य हैं, वो किसी अन्य वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आज के वीडियो में इतना ही। अगर ये विचारों वाली बात समझ में आ गई तो बल्ले बल्ले, नहीं समझ में आई तो थल्ले थल्ले, फिर भी थल्ले थल्ले को बल्ले बल्ले में बदलने के लिए आप ऑनलाइन ऑफलाइन Psycho Guru टीम से बात कर सकते हैं। आप Rajender Jodhpuria dot com website पर रिटर्न में टिप्स पढ़ते हैं। इसके लिए मैं आपका तहे दिल से आभारी हूँ।